नमस्कार दोस्तों, welcome to Wizard Info Defence. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि जब जब से चीन के साथ तनाव भारत का बढ़ा है, तब से drdo और भारत की जितनी भी डिफेंस इंडस्ट्री है वो लगातार खतरनाक मिसाइलों का निर्माण कर रही है। और दोस्तों, यदि हम लोग कुछ पिछले कुछ महीनों की बात करें तो उसमें drdo ने करीब 40-50 मिसाइलों का परीक्षण अब तक कर चुका है जब से चीन के साथ तनाव बढ़ा है, और उसी में कुछ और मिसाइलों का नाम जुड़ने जा रहा है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो बिना वक्त गवाए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप तक अभी चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक सभी latest defence update सबसे पहले पहुंचते रहे। तो दोस्तों, बात करते हैं Agni-6 मिसाइल की। दोस्तों, कुछ दिन पहले ट्विटर और बाकी जो फेस सोशल साइट्स हैं उस पर एक खबर चली थी कि जो drdo है वो Agni-6 मिसाइल का परीक्षण करने वाला है। तो दोस्तों, ऐसा हुआ कि Agni-6 नहीं, एक और नई मिसाइल का नाम सामने आया जिसका नाम है K-6। दोस्तों, आपको K-6 के बारे में पता होगा। K-6 एक एस एल बी एम है, यानी कि सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल। दोस्तों, ये एक तरीके की इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जिसको कि परमाणु पनडुब्बी के जरिए इसको लॉन्च किया जाता है। और दोस्तों, आपको बता दें कि भारत कई सारी मिसाइलों का बहुत पहले परीक्षण कर चुका था, जिसमें कि अग्नि सीरीज की मिसाइलें थी, जिसमें कि अग्नि 1, 2, 3 और 5। और दोस्तों, आपको बता दें कि भारत छोटी सारी कई सारी मिसाइलों का परीक्षण लगातार कर रहा है। मगर दोस्तों, यदि हम लोग बात करें बड़ी मिसाइल की, यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की, तो उसका परीक्षण करीब कई सालों से रुका हुआ है। यानी कि जो उसका नेक्स्ट वर्जन है, जैसे कि Agni 5 तक तो भारत ने परीक्षण किया, मगर Agni-6 और 7 का परीक्षण नहीं किया। तो दोस्तों, उसमें बात उठ रही थी कि जो Agni-6 की जो रेंज होगी वो होगी करीब 10 से बारह हज़ार किलोमीटर, जो कि पूरे रसिया से लेकर के यूरोप को कवर कर लेगी। तो इसमें जो यूरोपीय देश है उनसे हमारे संबंध खराब होने का डर था, इसलिए भारत परीक्षण नहीं कर रहा था। मगर दोस्तों, जब चीन के साथ तनाव बढ़ा तो बाकी देशों को भी एहसास हुआ कि भारत को अपनी ताकत बढ़ानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि जो चीन के बेसिस हैं वो दुनिया के कई देशों में बन रहे हैं इस वक्त, और भारत को नई मिसाइलों का ही ज़रूरत पड़ने लगी है। और इसी के सिलसिले में एक नई मिसाइल का नाम सामने है जिसका नाम के सी K-6 है। दोस्तों, K-6 का जो रेंज है वो तो इनिशियली करीब 6 से दस हज़ार किलोमीटर तो बताया जा रहा है। और इसकी जो लॉन्चिंग प्लेटफार्म है ये खासकर पनडुब्बी के लिए बनाया गया है, जो कि भारत के दो परमाणु पनडुब्बी है, I N S Arihant और I N S Arighaat. और दोस्तों, इसके बाद नाम सामने आ रहा है कि जो Agni-6 और Surya missile है, भारत की एक नई इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, उनका भी परीक्षण किया जाएगा। तो दोस्तों, आपको कुछ स्पेसिफिकेशन बता दें Agni-6 और Surya missile के बारे में।
Agni-6 की रेंज है वो करीब 10 से बारह हज़ार किलोमीटर है। और इसके हम लोग मैन्युफैक्चरर की बात करें तो इसमें दो भारतीय कंपनियां बना रही है, जिसमें कि drdo है और एक भारत डायनेमिक लिमिटेड। दोस्तों ये कन्वेंशनल और न्यूक्लियर अटैक के लिए बनाया जा रहा है। और सौर मिसाइल के बारे में बात करें तो सौर भारत की नेक्स्ट और सबसे लॉन्गेस्ट रेंज वाली मिसाइल होगी, जिसकी रेंज है बारह हज़ार से लेकर के सोलह हज़ार किलोमीटर। और दोस्तों इसकी स्पीड है करीब सत्ताईस मैक, यानी कि करीब तैंतीस हज़ार किलोमीटर पर हावर। तो दोस्तों आने वाले वक्त में ऐसा माना जा रहा है कि इस इन सभी मिसाइलों का परीक्षण होने वाला है, क्योंकि जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग है वो लगातार चल रही है।
दोस्तों आपका क्या ख्याल है इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।